इसे आलिम वेल्कम टूब्लू पेन बुलू मार्कर दोस्तों कि लास्ट्ट ताइम जो और नहीं डिसकस किया था इंसीयर्टी की पहले किताब के बारे में हमने आपको बताया था कि किस तरह से आपको प्रिप्र करना है इस बार आज सिर्फ हर हम आपकोaben सो आज बताने वाले हैं आप सिर्फ और सिर्फ कंट्डीटी के बारे में हैं चोंकि डिफरेंचियल कैलकुल स्कानाइब वह आता है continuity और आप इस जीज़ को बिल्कुल भी न भूलें कि differential calculus जो है पूरे examination में आपको 44% marks दिलाने जा रहा है और इस 44% जो marks है इसको अगर जरा सी भी आप अगर miss करेंगे तो आपका 44% में जो marks का है वो बिल्कुल कम हो जाएगा तो चलिए हम शुरुआत करते हैं बिल् continuity क्या जीज़ है कोई function किसी पॉइंट पर continuous है इसका पता हम कैसे करेंगे तो मेरे बच्चों आप इस जीज़ को जानते हैं कि जब कोई function हमको इस परकार दिया हुआ है कि उसका left neighborhood उसका right neighborhood हमको दिया हुआ है और वो point जब दिया हुआ है तो हम इसको इस तरह से निकालते है कि left hand limit right hand limit LHL का formula आपको पता है आरेचल का formula आपको पता है और जब LHL का formula limit h tends to x tends to a minus a minus क्यों because थोड़ा सा a से कुछ कम हो रहा है अगर वो point a पे निकालना है एक के left side में limit x tends to a minus fx उसको calculate करेंगे उसी तरह से right hand limit आरेचल को भी calculate करेंगे और अगर यह दि दोनों का value same आता है तब हम उस function का value उस point पर calculate करने के लिए आगे बढ़ेंगे और जब यह तीनू value LHL, RHL और उस function का value a पर अगर तीनू का तीनू एकवल हो जाता है तो हम कहेंगे हाँ यह function इस point पर continuous है और अगर तीनू में से एक भी इकवल नहीं होता है माल लिजे LHL, RHL बरावर आगया वो FA के बरावर नहीं है या LHL, FA के बरावर हो गया वो RHL के बरावर नहीं है या RHL, FA के बरावर हो गया वो LHL के बरावर नहीं है इन cases में यह function discontinuous होता है अगर LHL, FA के बरावर है तो वो left side से continuous है और अगर आरे चल fa के बरावर है तो right side सी continuous है पैट उस point पर continuous नहीं है अब हम बात करते हैं कि इस में किस किस तरह के questions आते हैं सबसे पहला question आपको इस तरह से पूशा जा सकता कि discuss the continuity of this function इस function की continuity आप discuss करें तो function की continuity discuss करने के लिए आपको point अगर दिया हुआ है तो definitely यह तय है कि point के साथ आपको उसका left neighborhood और right neighborhood दिया रहेगा अगर यह दिया हुआ है तो आप LHL, RHL और उस function का value उस point पर निकाल देजिए तीनों equal है तो वो continuous है और अगर point दिया हुआ नहीं है तो आप अपने से x equal to a कोई point माल लिजिए और इसके left left में और इसके right में और point पर आप LHL, RHL और FA की साहिता से the help of these three concepts आप उसका function का value निकाल लिए तीनों equal है तो continuous है equal नहीं है तो continuous नहीं है दूसरी बात करते हम कि आपको सिर्फ जो हमने एक और definition बताया था है इसका continuity का कि कोई point है limit x tends to a fx और उस limit का value FA के बराबर है तो हम कहते हाँ यह function इस point a पर भी continuous है तो simple सा है और और इस तरह के questions जैसे discuss the continuity और continuity को check करें और यदि this function is continuous then find the value of lambda k और p जो भी दिया रहेगा तो हम उस तरह से भी निकाल सकते हैं तो इस चीज़ को बिलकुल भी आपको परेशान नहीं होना है कोई और ज़्यादा दिक्कत है तो आप पूछ सकते हैं कुछ typical questions है उसको आप कर लें या कोई दिक्कत हो तो आप हमें पोचें comment करें comment box में और अगर अभी चुकि अभी हम लोगों का revision classes हो रहा है अभी हमने revision खतम नहीं किया तो आप प्लीज इसको बिटा अगर कोई दिक्कत है मेरे प्यारे बच्चो आप हमें class में पूछो इसको clear करो चुकि यहां से कोईशन तो बनता है टू मारकरी सही objective में सही चुकि रैंकिंग के लिए two marks भी बहुत ज़्यादा होते हैं हमें इस चीज़ को neglect करना नहीं है हमें यकीन है हमें उमीद है हमें expect करते हैं कि आप अच्छे नंबर लाएंगे और उस दिशा में आप अपना कदमा बढ़ा चुके हैं और इसी के साथ आप अपना ध्यान रखें और सबसे बड़ी बात है कि आप अपने studies को जाड़ी रखें और सिहत का ख्याल रखते हैं अपना काम करें और दोस्तों और मैं दोसरे लोगों से भी कहना चाहूंगा जो इसको देख रहें प्लीज आप हमारे इस चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी कहें कि वो भी सब्सक्राइब करें और यकीन हम आगले आगे आने वाले दिनों में चुके अभी हमारे पास कुछ sources, resources कुछ कम हैं तो हम कुछ करने ही पा रहे हैं याकिन हम आने वाले दिनों में बहुत अच्छा करेंगे और बच्चों के लिए ये काफी beneficial होने वाला है So, keep studying Thank you, thank you very much